Hello students, Study Focus में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम NCERT Class 6 Science का सिक्स्थ चैप्टर पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है Changes Around Us, हमारे आसपास के बदलाव। तो हम देखेंगे कि हमारे आसपास किस तरह की चेंजेस होती रहती हैं, वो हम इस चैप्टर में स्टडी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। What fun if you suddenly get some magical powers to change anything around you. कितना मज़ेदार होगा अगर आपके पास अचानक से कोई मैजिकल पावर्स आ जाएं जिससे आप अपने आसपास की हर चीज़ को बदल सको। What are the things you would want to change. तो ऐसी कौन सी चीज़ें होंगी जिनको आप बदलना चाहोगे। आप बहुत सी चेंजेस जो हैं वो अपने आसपास लाना चाहते होंगे। आप बहुत कुछ जो है वो सोच सकते हैं, जैसे कि आप सोच सकते हो कि आप जो है वो एक अमीर आदमी बन गए हो, या फिर आप आसमान में बादलों के बीच में बैठे हो, या आप बहुत कुछ सोचते सोच सकते हैं, जैसे कि जो आपकी नाक है वो लंबी हो गई है। इसी तरह से और भी जो चेंजेस हैं आप लाना चाहते होंगे। We do not have magical powers of course, तो बेशक हमारे पास कोई मैजिकल पावर्स नहीं है। But we can still change a few things around us, perhaps many things. ठीक है, तो हमारे पास तो कोई मैजिकल पावर्स तो नहीं है, बट फिर भी हम जो है अपने आसपास की कुछ चीज़ों को बदल सकते हैं और शायद बहुत सी चीज़ों को बदल सकते हैं। Can you list a few things you can change around you with no magic involve. तो आप क्या लिस्ट बना सकते हो जिसमें आप ये लिखोगे कि आप कौन सी चीज़ों को बदल सकते हो, उनको चेंज कर सकते हो बिना किसी मैजिक के। सी चेंजेस अपने आस अपने आप ही होती रहती हैं। In the fields the crops change from time to time. खेतों में जो फसलें होती हैं वो समय समय पर बदलती रहती हैं। Sometimes leaves fall from trees, change colour and dry out. और जो कुछ पत्तियाँ और जो पत्तियाँ होती हैं वो पेड़ों से गिरती रहती हैं, अपना कलर चेंज करती हैं और वो सूख जाती हैं। The flowers bloom and then wither away. जो फूल होते हैं वो खिलते हैं और फिर मुरझा जाते हैं। विदर होता है मुरझाना। Are any changes happening in your body. तो क्या जो आपकी बॉडी है उसमें भी कोई चेंजेस हो रही हैं? Your nails grow, your hair grow, you grow taller and your weight increases as you grow. तो जो आपके नाखून हैं, आपके बाल हैं और आपकी जो हाइट है वो ग्रो करती रहती है, और जो आपका वेट है जैसे जैसे आप ग्रो करते हो तो जो आपका वेट है वो भी इंक्रीज होता है। Did you realise earlier that so many changes are taking place around you all the time. तो क्या आपने इससे पहले कभी रियलाइज़ किया था कि हमारे आसपास जो है वो इतनी सारी चेंजेस हो रही हैं? Can some of the changes we group together. तो क्या ऐसी भी कोई चेंजेस हैं जिनको हम एक साथ जिनकी ग्रुपिंग कर सकते हैं? How can we group various changes. हम किस तरह से इतनी सारी चेंजेस को ग्रुपिंग करेंगे? It might help if we find some similarities between them. अगर हम उन चेंजेस में कुछ सिमिलैरिटी, कुछ कॉमन चीज़ें देखते हैं तो हम उस उनको आसानी से जो है वो ग्रुपिंग कर सकते हैं। Can all changes always be reversed. तो क्या जितनी भी चेंजेस होती हैं वो हमेशा से रिवर्स्ड होती हैं? रिवर्स्ड होता है रिवर्स्ड होता है मतलब पहले स्टेट में आना, ठीक, बदलना, किसी चीज़ को पहले जैसा बना देना। एक्टिविटी वन है take a balloon and blow it. तो आप एक बैलून लीजिए और उसमें हवा भरिए। Take care that it does not burst, और ये भी ध्यान रखिए कि वो फटे ना। The shape and size of the balloon have change. तो क्या होगा, तो जो शेप और साइज होगा बैलून का वो चेंज हो जाएगा। Now let the air escape the balloon. अब हवा को बैलून से निकाल दीजिए। एस्केप होता है निकालना। तो आप क्या करेंगे कि आपको जो है एक बैलून मिला है, बैलून लेंगे और उसमें जो है हवा भर के देखेंगे कि उसका शेप और साइज जो है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। अब अगेन जो है जब आप उसकी हवा निकाल दोगे तो फिर से जो है वो अपनी पहली वाली शेप और साइज़ में आ जाएगा जब वो छोटा था। तो इस तरह से ये जो चेंज है वो क्या है, Reversible Change है। एक्टिविटी टू है, take a piece of paper and fold it as shown in figure six point two. तो जैसा कि फिगर सिक्स पॉइंट टू में शो किया है, आपने एक पेपर लेना है और उसको एक फोल्ड देना है। You have change the sheet of paper into a toy aeroplane. तो आपने जो शीट है उसका एक टॉय एरोप्लेन बना दिया है। You may have lots of fun in flying this plane. तो इसको उड़ाने में आप जो है बहुत आनंद लोगे। Once you tired of it unfold the paper again. जब आप थक जाओगे तो ये जो पेपर आपने एरोप्लेन बनाया है इसको आप अनफोल्ड कर दो, इसको खोल दो। एक्टिविटी थ्री है, take some dough and make a ball. तो आप थोड़ा सा डो होता है गुंथा हुआ आटा, उसको लो और उसकी बॉल बनाओ। Try to roll out a roti, और एक रोटी बनाने की कोशिश back into a ball of dough again. तो ये जो रोटी आप बनाओगे तो शायद ऐसा हो सकता है कि इसकी शेप जो है वो आपको पसंद ना आए, ठीक है। तो आप फिर से जो है उसको रोटी को जो है वो फिर से उसको बॉल बना दोगे, डो का एक बॉल बना दोगे। Now think about the three changes you observed in activity one, two and three. अब जो तीनों एक्टिविटी आपने की तो इनमें क्या क्या चेंजेस हुई। What do they have in common, तो उनमें कॉमन क्या था। Was it possible to get the balloon back to its original shape and size. तो जब क्या आपने बैलून से हवा निकाली थी तो क्या वो जो बैलून था वो उसकी ओरिजिनल शेप और साइज़ में आ गया था। Was the size of the paper same as before and after making an aeroplane. तो क्या जो पेपर था उसका जो साइज़ था वो एरोप्लेन बनाने से पहले और बनाने के बाद जब आपने पेपर को अनफोल्ड कर दिया था तो क्या पेपर का साइज़ सेम ही था। Was it possible to get back the ball of dough again. तो क्या ये भी पॉसिबल था कि जब आपको रोटी पसंद नहीं आई थी तो आपने उसको फिर से जो है वो बॉल में कन्वर्ट कर दिया था डो को, ठीक है। तो what do you conclude, तो आप क्या कंक्लूड करोगे, आपका रिजल्ट क्या होगा। In each of the three activities is it possible to get back to the material with which we started our activity. तो ये जो तीनों एक्टिविटी आपने की हैं, क्या इन तीनों में ही ऐसा पॉसिबल है कि जिस मटेरियल से आपने एक्टिविटी को शुरू किया था आप उसको उसकी ओरिजिनल शेप और साइज़ में फिर से मिल जाए वो आपको। If the answer is yes, it means that the changes occurring in these activities can be reversed. अगर आपका आंसर हाँ है तो इसका मतलब है कि जो भी हमने एक्टिविटी की है इनमें जो चेंजेस हैं वो कैसी हैं, रिवर्स्ड चेंजेस हैं। Now let us repeat the same activities with a difference. अब हमने यही एक्टिविटी फिर से रिपीट करनी है बट एक डिफरेंस, डिफरेंट तरह से, ठीक है। तो एक्टिविटी फोर है, take the same balloon which you used in activity one. अब हमने फिर से वही बैलून लेना size and tie its mouth with a string tightly. अब क्या करना है, उसको हमने हवा भरनी है उसमें, और वो पूरे जितना उसमें हवा भर सकेगी उतनी हमने भरनी है और उसको एक धागे से जो है वो टाइटली बांध देना है। Prick it with the pointed tip of your pencil. अब हमने अपनी पेंसिल से का जो पॉइंटेड टिप है उससे हमने उसको प्रिक कर देना है, ठीक है। ऑप्स it worst, तो क्या होगा, ये वर्स्ट कर जाएगा, फट जाएगा। एक्टिविटी फाइव है, take the same paper, same piece of paper which you used in activity two. तो एक्टिविटी टू में जो हमने पेपर लिया था वही लेना है। Draw an aeroplane on it and cut along its outline. और इस पर हमने एक एरोप्लेन बना के जो हमारी एरोप्लेन की आउटलाइन होगी उसके थ्रू जो है वो इसको काट देना है और इसको पेपर को सेपरेट कर देना है, जैसे कि यहाँ पे फिगर में हमने किया है। एक्टिविटी सिक्स है, roll out a roti from a from the wall of dough wall of dough again and bake it on a tawa. अब हमने एक रोटी को फिर से जो है वो रोल करना है और उसको तवे पे पका लेना है। Suppose you are asked the same three questions which you answered after activity three. अब एक्टिविटी थ्री में एक्टिविटी थ्री के बाद जो आपसे तीन क्वेश्चन जो पूछे गए हुए, हुए थे, तो आप ऐसा मान के चलिए कि आपसे फिर से अगर वही क्वेश्चन जो है वो सेम क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो what would your answer be now. तो अब आपका आंसर क्या होगा। We see that the changes which have occurred in the activity four, five and six can not be reverse. तो ये जो चेंजेस हमने जो एक्टिविटी की है अभी फोर फाइव सिक्स, इनमें जो चेंजेस होंगी उनको हम रिवर्स नहीं कर सकते, उनको हम बदल नहीं सकते। You use a pencil and eraser. तो आप एक पेंसिल और इरेजर यूज़ करते हो। With repeated use their shape and size changes. जब आप उनका लगातार यूज़ करते जाते हो करते जाते हो तो उनकी शेप और साइज जो है वो चेंज होता रहता है। Can we reverse this change. तो क्या हम उस चेंज को रिवर्स कर सकते हैं? क्या जो हमारे छोटे पेंसिल और रबड़ हैं क्या हम उनको फिर से जो है वो बड़ा बना सकते हैं? You must have seen a potter working on his wheel. जो पॉटर होता है, पॉटर होता है कुम्हार, तो आपने उसको देखा होगा कुम्हार को अपने पहिए पे काम करते। Shapes a lump of clay into a pot. तो वो एक मिट्टी के छोटे ढेर को जो है वो पॉट यानी कि किसी बर्तन का आकार, तो क्या ये चेंज रिवर्स हो सकती है, बदल सकती है? पहले जैसे जो है वो पॉट आपका लंप में कन्वर्ट हो सकता है। He then bakes pot in an oven. अब वो वो जो पॉट है उसको अवन में बेक करता है। Now can this change be reverse. तो क्या अब फिर से जो है वो रिवर्स हो सकती है?
Change. Some common changes are given in table 6.1. Which of these changes do you think can be reversed? तो टेबल 6.1 में कुछ एक चेंजेस दी हैं, तो आपने इनमें से बताना है कि कौन सी चेंजेस जो हैं वो रिवर्स्ड हैं, कौन सी नहीं है। We find that one way we can group changes is to see if they can be reversed. तो जो हम ग्रुपिंग करेंगे चेंजेस की, उनमें से हमें एक ऑप्शन तो मिल गया कि एक तरह से हम कैसे कर सकते हैं ग्रुपिंग कि वो रिवर्स्ड हो सकती हैं या नहीं, ठीक है। अगर वो रिवर्स्ड हो होंगी या नहीं होंगी तो उस तरह से भी हम जो है इनकी ग्रुपिंग कर सकते हैं। सम कॉमन चेंजेस अब देख लेते हैं, जैसे कि फिगर 6.1 में दिया है चेंज और can be reversed और नो। तो यहाँ पे आपने यस और नो लिखना है और यहाँ पे जो है आपने देखना है। तो जैसे raw egg to boiled egg, ठीक है, एक बार जब आप एग को बॉयल कर दोगे तो क्या वो फिर से जो है वो रॉ बन जाएगा? तो नो, ये एक्टिविटी रिवर्स नहीं हो पाती। बैटर टू इडली, ठीक है, जो अब एक बार इडली बना देते हो तो क्या फिर से उसका बैटर बना सकते हो? तो नहीं बना सकते, तो ये भी रिवर्स्ड नहीं है। Wet clothes to dry clothes, ठीक है, तो जो वेट क्लोथ्स होते हैं, गीले कपड़े होते हैं, वो सूख जाते हैं, तो आप फिर से क्या उनको जो है वो वेट कर सकते हो? तो ये सारी एक्टिविटी जो है वो आपने देख के करनी है और जो भी आपका रिजल्ट होगा वो आपने जो है वो लिखना है। जैसे कि मिल्क टू पनीर है, तो एक बार जब दूध से पनीर बन जाता है तो क्या आप पनीर से फिर से मिल्क बना सकते हो? तो ये भी जो है इसका आंसर रिवर्सिबल ये नहीं होगी। तो इस तरह से आपने ये सारी एक्टिविटी जो है वो करके आपने अपना आंसर लिखना है। नेक्स्ट है could there be other ways to bring a change. तो क्या और भी ऐसे तरीके हैं जिनसे हम चेंज ला सकते हैं? We all have seen the tools which are use to dig the soil. हम सभी ने वो टूल्स देखे हैं जिसको हम मिट्टी खोदने के लिए यूज़ करते हैं। फिगर 6.6 में भी कुछ एक टूल्स दिए हैं। Have you ever seen how the iron blade in these tools is fix to the wooden handle. तो आपने क्या, आपको क्या पता है कि ये जो आयरन ब्लेड होता है, ठीक है, जो हमारा आयरन ब्लेड होता है टूल का, जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं, ये जो है ये आयरन ब्लेड है। तो इनमें हम लकड़ी के हैंडल को कैसे फिक्स करते हैं यहाँ पे, ठीक है, आयरन ब्लेड में हम लकड़ी के हैंडल को किस तरह से ये करते हैं, फिट करते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो हमारा आयरन ब्लेड है इसमें एक रिंग स्ट्रक्चर है, ठीक है, एक गोल स्ट्रक्चर जो है वो है। तो हम क्या करेंगे, देखिए, the iron blade of these tools has a ring in which the wooden handle is fixed. तो एक रिंग होती है हमारे आयरन ब्लेड में, उसमें हम एक वुडन हैंडल जो है वो फिक्स करते हैं। Normally the ring is slightly smaller in size than the wooden handle. अब ये जो हमारी रिंग होती है ये जो है साइज़ में छोटी होती है, ठीक है, एज़ कंपेयर टू जो हमारा हैंडल होगा, मीन्स जो रिंग होगी वो छोटी होगी साइज़ में और जो हमारा हैंडल होगा वुडन वो थोड़ा बड़ा होगा। तो फिर क्या होगा, to fix the handle the ring is heated and it becomes slightly larger in size. तो अब हम कैसे फिट करेंगे, तो हम ये जो हमारा रिंग होती है इसको हम हीट करते हैं। हीट करने से क्या होगा, ये एक्सपैंड होती है, हमारी जो रिंग है ये हीट करने पे क्या होगी, एक्सपैंड होगी।
थोड़ी बड़ी हो जाएगी, लार्ज हो जाएगी, उस टाइम हम जो है अपने वुडन का हैंडल जो है वो इसमें फिक्स कर देते हैं। Now the handle easily fits into the ring. जब ये बड़ी हो जाएगी, एक्सपैंड हो जाएगी, एक्सपैंड्स होता है फैलना, तो हमारी जो रिंग होती है वो फैल जाती है, थोड़ी बड़ी हो जाती है और उसमें हम आसानी से जो है अपना वुडन हैंडल डाल सकते हैं। When the ring cool down, ठीक है, अब जब ये रिंग ठंडी हो जाएगी, it contracts and fits tightly on the handle, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्ट होता है सिकुड़ना। पहले क्या हुआ, पहले वो फैली, पहले वो थोड़ी लार्ज हो जाएगी रिंग और बाद में जो है वो कॉन्ट्रैक्ट यानी कि सिकुड़ जाएगी, छोटी हो जाएगी। तो when the ring cools down it contracts and fits tightly on to the handle. तो जब ये सिकुड़ जाती है तो ये टाइटली जो है फिर इसको हैंडल के साथ जो है वो फिक्स हो जाती है। फिर से देख लीजिए कि हम टूल्स में किस तरह से हैंडल जो है वो अपना वुडन डालते हैं। तो हमारा जो ये ब्लेड होता है, ब्लेड जो है ये वाला पोर्शन है, तो इसमें एक रिंग स्ट्रक्चर होता है, गोल स्ट्रक्चर होता है जो स्लाइटली स्मॉलर होता है, ठीक है। जो हमारा वुडन हैंडल है उससे ये स्मॉलर होगा, इससे ये स्मॉलर होगा। तो हम क्या करते हैं, हम इसको हीट करते हैं, ठीक है, इसको हीट करते हैं और हीट करने पे ये जो रिंग है ये थोड़ी बड़ी हो जाती है, लार्ज हो जाती है और उसमें हम उस टाइम जो है वो अपना वुडन हैंडल डाल देते हैं। और जब ये रिंग फिर ठंडी होती है तो फिर से जो है ये क्या होगी, फिर से जो है ये सिकुड़ जाएगी, छोटी हो जाएगी और ये टाइटली जो है वो इस वुडन हैंडल के साथ जो है वो फिक्स हो जाती है। Such a chain is also used for fixing the metal rim on a wooden wheel of a cart as shown in figure. अब ये सेम चेन जो है हम कहाँ पे यूज़ करते हैं, लकड़ी के पहिए पे मेटल के रिम फिक्स करते टाइम, ठीक है। तो हमारा जो लकड़ी का जो पहिया होता है उसमें जब हमने मेटल की रिम डालनी होती है तो ये सेम चेन यूज़ करेंगे। Again the metal rim is made slightly smaller than the wooden wheel. अब फिर से जो है हमारी जो मेटल रिम होगी वो थोड़ी सी छोटी होगी साइज़ में और जो वुडन व्हील होगा उसके कंपैरिजन में, ठीक है। तो ऑन हीटिंग जब हम गर्म करेंगे the rim expands and fits on to the wheel. तो जो हीटिंग करने पे जो हमारी रिम है वो भी जो है एक्सपेंड करेगी, फैल जाएगी, थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी और हमारे व्हील में जो है वो फिट हो जाएगी। Cool cold water is then poured over the rim which contracts and fits tightly into the wheel. और अब हम क्या करते हैं, अब हम ठंडा पानी जो है वो रिम के ऊपर डालते हैं और जिससे क्या होता है जो हमारी रिम है वो कॉन्ट्रैक्ट होगी, यानी कि वो सिकुड़ जाएगी, छोटी हो जाएगी और टाइटली जो है वो फिट हो जाती है व्हील में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप फिगर में देख रहे हैं, ये जो है हमारी मेटल रिम है और ये वुडन का जो व्हील है, तो इसको ये स्लाइटली स्मॉलर जो है जब हम इसको हीट कर जाएगी और हमारी इसमें फिक्स हो जाती है व्हील के ऊपर। When we heat water in a pan it begins to boil after some time, ठीक है। तो हम किसी बर्तन में अगर पानी हीट करते हैं तो वो जो है कुछ थोड़ी देर बाद जो है वो बॉयल होना शुरू हो जाता है।
If we continue to heat further the quantity of water in the pan begins to decrease. ठीक है, डिक्रीज होता है कम होना। अगर हम लगातार पानी को गर्म करते जाएं तो जो वाटर का अमाउंट है, वाटर की जो क्वांटिटी है वो धीरे धीरे कम होती जाती है। The water changes into its vapour. ऐसा क्यों होता है? जो हमारा वाटर होता है वो वेपर में चेंज होता रहता है और इस प्रोसेस को हमने देखा था कि इवेपोरेशन कहते हैं। In activity 7 chapter 5 you have observe that water vapour gets changed into liquid water when it is cooled. ठीक है, तो हमने ये भी देखा था फर्स्ट, पहले हमने क्या देखा था कि जब वाटर जो है वो चेंज होता है वेपर में तो ये होती है इवेपोरेशन। अब जब ये वेपर फिर से वाटर में चेंज हो जाते हैं तो इसको हम कहते हैं कंडेंसेशन। ठीक है, तो आप देखिए हमने जो है Chapter 5 की एक्टिविटी 7 में भी ये देखा था कि जो वाटर वेपर होते हैं जब ये चेंज होते हैं इनटू लिक्विड वाटर में, ठीक है, कब होते हैं ये चेंज? जब ठंडे होते हैं। ठीक है, जब कंडेंसेशन होती है, ठंडा होने पे जो है हमारे वाटर वेपर चेंज हो जाते हैं लिक्विड में। We all have notice melting of ice, और हमने जो है जो बर्फ़ का पिघलना होता है वो भी हमने देखा है। Ice melts when it is heated, जब आइस जो है वो हीट होती है तो वो पिघलने लगती है। What does it change into, ठीक है, तो इसमें क्या चेंज होती है? Is it possible to change this water back into ice. मान लो कि ये आइस है और ये जो है ये मेल्ट हो रही है और पानी में कन्वर्ट हो रही है, ठीक है, तो क्या इस पानी से हम फिर से जो है आइस बना सकते हैं? Wuju has often noticed that road construction workers heat a black material, जिसको हम तार तार बोलते हैं, फॉर रिपेयरिंग अ रोड। तो वूजू ने नोटिस किया है कि जो सड़क पे सड़क का काम करते करने वाले जो वर्कर होते हैं वो एक ब्लैक मटेरियल को, जिसको हम तार कहते हैं, उसको जो है वो हीट करते हैं, गर्म करते हैं। He wants to know whether the change caused in tar by heating is reversible. तो वो जानना चाहता है कि हीट करने पर जो तार में जो चेंज होती है क्या वो रिवर्सिबल है। Paheli wants to know if you have ever seen a blacksmith making some tools. तो जो पहेली है वो जानना चाहती है कि क्या आपने लुहार को कभी टूल्स बनाते हुए देखा है, जो औजार होते हैं उनको बनाते हुए देखा है। How does a blacksmith change a piece of iron into different tools. तो जो आयरन स्मिथ, जो ब्लैक स्मिथ है आपका, जो लोहार है, वो इतने सारे जो आयरन के पीसेस होते हैं, लोहे के टुकड़ों को जो है वो टूल्स में कैसे चेंज कर देता है। A piece of iron is heated till it becomes red hot. तो एक लोहे के टुकड़े को जो है तब तक गर्म किया जाता है जब तक वो रेड हॉट नहीं हो जाता। It then become soft and is beaten into a desired shape. अब उसको जो है वो बीट किया जाता है और उसकी डिज़ायर्ड शेप, जो हमें शेप चाहिए उसमें जो है वो हम चेंज कर देते हैं। What changes has taken place in in iron on being heated. ठीक है, तो जब हम आयरन को बीट करते हैं तो उसमें क्या चेंजेस आती हैं। एक्टिविटी 7 है, take a small candle and measure its length with a scale. हमने एक छोटी सी कैंडल लेनी है और उसकी जो लेंथ है उसको हमने मेजर करना है। मेजर होता है मापना, ठीक है, तो हमने मापना उसकी लेंथ कितनी है स्केल से। Now fix it at stable place and light it. अब हमने इस।
को एक प्लेस पे रख देना है और उसको जला देना है। Let it burn for some time. अब इसको कुछ देर के लिए हमने जलते रहने देना है। Now blow out the candle and measure its length again. अब हम कैंडल को बुझा देंगे और फिर से जो है उसकी लेंथ को मेजर करेंगे। Can the change in the length of the can candle be reversed? तो क्या जो कैंडल हमारी जो जली है थोड़ी सी, तो वो जो उसमें चेंज हुई है, क्या हम उसको रिवर्स कर सकते हैं? If we were to take some wax in a pan and heat it, अगर हम एक पैन में थोड़ा सा वैक्स लेते हैं और उसको हीट करते हैं, can this change be reversed? तो अगर हम एक पैन में वैक्स लेके उसको हीट करेंगे तो क्या उस चेंज को भी हम रिवर्स कर सकते हैं? जैसे कि हमारी कैंडल है तो हमारी कैंडल जैसे कि हम इसको थोड़ी देर जलाएंगे तो ये मोम जो है पिघलता जाएगा और ये हमारी कैंडल जो है वो छोटी होती जाएगी। तो क्या इस चेंज को हम रिवर्स कर सकते हैं, बदल सकते हैं, पहले जैसा हमारी अपनी कैंडल को बड़ा कर सकते हैं? Repeat activity 7 with an incense stick. Incense stick होती हैं जो हमारी अगरबत्ती होती हैं। तो wait till it burns away completely, और इसका वेट करिए जब तक ये पूरी तरह से जल नहीं जाती। What are the changes that occur in the incense stick? तो जो हमारी अगरबत्ती है उसमें किस तरह की चेंजेस होती हैं? The stick burns to produce some new material. तो जो हमारी अगरबत्ती होती है वो जलती हैं और एक नया मटेरियल बना देती हैं। These are ash and some gases. अब ये क्या बनाती हैं, जो नया मटेरियल होता है वो होता है ऐश यानी कि राख या जो भूती होती है, और कुछ एक गैसेस होती हैं। We can not see these gases but can sense them due to their pleasant smell. ठीक है, हम गैसेस को देख तो नहीं सकते बट जो उनकी मनोहर स्मेल होती है, जो मन को अच्छी लगने वाली स्मेल होती है, उसको हम फील कर सकते हैं। Can this change be reverse? तो क्या ये चेंज इसको भी हम रिवर्स कर सकते हैं? And what about the change which occurred in the match stick you use for lighting the candle और इंसेंस स्टिक? और जो हमने माचिस जो है वो अपने अगरबत्ती और कैंडल जलाने के लिए यूज़ की थी, उसमें जो चेंज आती है उसके बारे में आप क्या सोचते हो? So far we have discuss the changes occurring in a given object और इट्स मटीरियल। तो यहाँ तक हमने किसी ऑब्जेक्ट में, किसी मटेरियल में जो चेंजेस होती हैं उनको डिस्कस किया है। What about the changes that occur when two substances are mixed together? तो जब दो सब्सटेंस को आपस में मिक्स कर दिया जाता है तो किस तरह की चेंजेस जो हैं वो होती हैं। Do you think a change occur नहीं। In chapter 4 we dissolve salt in water. तो हमने चैप्टर 4 में क्या किया था, हमने एक हमने वाटर में सॉल्ट को dissolve. Do you think a change occurred in salt और इन वाटर? तो जब हमने वाटर में सॉल्ट को डिसॉल्व किया था तो क्या वाटर और सॉल्ट में कोई चेंज हुई थी? Is it possible to reverse this change? और इस चेंज को रिवर्स करना क्या पॉसिबल है? Wait, in chapter 5 we learn how to separate salt from its solution in water. और हमने फिफ्थ चैप्टर में ये भी देखा था कि किस तरह से जो है सोल्यूशन में से सॉल्ट को पानी से अलग करना है।
So can we say that the change due to dissolving salt in water be reverse? तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि जब हम पानी में सॉल्ट को डिसॉल्व करते हैं तो जो चेंज होती है क्या वो रिवर्स्ड है? पहेली asks if you have ever seen curd being set. ठीक है, तो पहेली पूछती है, पहेली ने पूछा कि क्या आपने कभी जो दही है उसको जमते हुए देखा है? A small quantity of curd is added to warm milk. ठीक है, तो थोड़ा सा, थोड़ी सी क्वांटिटी में जो दही होता है उसको हम वार्म मिल्क में ऐड करते हैं। वार्म मिल्क होता है कि ज़्यादा गर्म जो दूध ना हो, ठीक है, हल्का गर्म जो दूध होता है। The milk is stirred and is set aside for a few hours at a warm place. तो जो दूध है उसमें हम थोड़ा सा दही मिलाने के बाद जो है उसको हिलाते हैं और साइड में जो है वो कुछ घंटों के लिए रख देते हैं। In a few hours the milk changes into curd. तो कुछ ही घंटों में जो हमारा दूध होता है वो दही में कन्वर्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है। Can this change be reverse? तो क्या ये चेंज भी रिवर्स्ड है? We find that a few ways to bring about a change in a substance could be by heating it और by mixing it with some other substance. तो हमने क्या देखा, हमने देखा कि किसी भी सब्सटेंस में चेंज की कोई भी चेंज लाने के लिए हम क्या करते हैं, हम किसी भी सब्सटेंस को हीट करते हैं। ठीक है, चेंज लाने के लिए हम क्या करते हैं कि किसी भी सब्सटेंस को हम हीट करते हैं या फिर उस सब्सटेंस को मिक्स कर देते हैं किसी दूसरे सब्सटेंस के साथ, तो वो चेंज हो जाती है। We also find that some changes can be reversed while some others can not be reversed. हमने ये भी देखा कि कुछ एक चेंजेस जो है वो रिवर्स्ड हैं जिनको हम बदल सकते हैं, और कुछ एक चेंजेस ऐसी हैं जो रिवर्स्ड नहीं हैं तो जिनको हम नहीं बदल सकते। There must be many other ways of changing things around us. तो ऐसे बहुत से तरीके हैं हमारे आसपास की चेंज चीज़ों को चेंज करने के लिए। It is it is possible that some of them could be reversed. और ऐसा भी पॉसिबल है कि उनमें से जो हम चेंजेस लाते हैं उनमें से कुछ चेंजेस जो हैं वो पॉसिबल रिवर्स्ड होती हैं। Thus changes around us could be grouped as those that can be reversed और can not be reversed. तो इसीलिए जो हमारे आसपास में चेंजेस होती रहती हैं उनको हम दो तरह से जो है वो ग्रुपिंग कर सकते हैं, जैसे कि ऐसी चेंजेस जो रिवर्स्ड हो जाती हैं और ऐसी जो रिवर्स्ड नहीं होती हैं। In higher classes you will learn more about the ways in which changes can be made. तो आप हायर क्लासेस में जो है बहुत तरह के तरीके जो है वो जानोगे जिनमें चेंजेस जो है हम कर सकते हैं। And the way these can be grouped, और वो भी तरीके जानोगे जिससे हम इनकी ग्रुपिंग कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है कीवर्ड्स। तो कीवर्ड्स देख लेते हैं। चेंजेस, तो चेंजेस जो है हमारे आसपास जो है वो दो तरह की चेंजेस होती हैं। रिवर्स्ड, उनको हम Reversible Changes भी कहते हैं, रिवर्सिबल भी कह सकते हैं, और Ir-reversible Changes या इरिवर्सिबल। ठीक है, तो रिवर्स्ड चेंजेस जो होती हैं उस वो क्या होती हैं, रिवर्स चेंज होती है, the temporary change that can be undone. ठीक है, एक टेम्प्रेरी चेंज होती है जिसको हम रिवर्स कर सकते हैं, बदल सकते हैं। To obtain original form, original form को पाने के लिए हम उसको जो है वो फिर से जो है वो चेंज कर सकते हैं ओरिजिनल फॉर्म में। जैसे कि हमने इसके एग्जांपल देखे थे, Melting ऑफ आइस, जो हमारा Melting ऑफ आइस है उसको हम फिर से रिवर्स कर सकते हैं। Folding of paper, folding of paper जो है इसको भी हम रिवर्स कर सकते हैं। और इनफ्लेटिंग अ बैलून, जब हम बैलून में हवा भरते हैं और उसको फिर से हवा को निकाल देते हैं तो इसको जो है वो, वो भी एक रिवर्स चेंज है, उसकी जो ओरिजिनल शेप एंड साइज़ है उसको हम फिर से जो है वो ले लेते हैं। नेक्स्ट है कॉन्ट्रैक्शन। तो कॉन्ट्रैक्शन मैंने बताया था, कॉन्ट्रैक्शन होता है सिकुड़ना, the process of making something smaller. ठीक है, जब कोई चीज़ जो है वो सिकुड़ जाती है, साइज़ में छोटी हो जाती है, तो वो होता है कॉन्ट्रैक्शन। नेक्स्ट वन है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन क्या होती है? The process of conversion of water into its vapour. ठीक है, जब पानी जो है वो वेपर यानी कि भाप में कन्वर्ट हो जाता है तो वो जो प्रोसेस है उसको इवेपोरेशन कहते हैं। नेक्स्ट वन है Expansion. Expansion होता है फैलाव। जब कोई चीज़ जो है वो हीट करने पे बड़ी हो जाती है, लार्ज हो जाती है, तो वो होता है expansion, the process of becoming larger या बिगर। नेक्स्ट है Melting. तो Melting होता है पिघलना, a change from a solid to liquid. ठीक है, जब कोई चीज़ सॉलिड होती है और वो लिक्विड में चेंज हो जाती है तो वो होता है पिघलना। जैसे कि हमने देखा है आइस जो है अगर हम उसको हीट करें या फिर धूप में रखें तो है तो वो पिघलने लगती है। समरी देख लेते हैं। समरी है some changes can be reversed and some can not be reversed. कुछ एक चेंजेस जो हैं वो रिवर्स हो सकती हैं और कुछ एक चेंजेस रिवर्स नहीं होती हैं। A change may occur by heating a substance और by mixing it with some other. तो चेंज किस तरह से होती है, हमने क्या पढ़ा इस चैप्टर में कि जब हम किसी सब्सटेंस को हीट करते हैं, गर्म करते हैं, तो उसमें चेंजेस आती हैं, या फिर हम किसी सब्सटेंस को किसी जब दूसरे सब्सटेंस के साथ मिक्स करते हैं तो भी जो है वो चेंजेस आती हैं। तो अब हमारा चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। आपने जो है इसको अच्छे से पढ़ लेना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक, शेयर And Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।